पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की औसत दूरी तीन सौ चौरासी, चार सौ किलोमीटर दो सौ अड़तीस, आठ सौ पचपन मील है। ये पृथ्वी के व्यास का लगभग तीस गुना है। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की कक्षा अंडाकार है, इसलिए दोनों पिंडों के बीच की दूरी थोड़ी भिन्न होती है। चंद्रमा के पृथ्वी के सबसे निकट आने को पेरिगी कहा जाता है। पेरिगी में चंद्रमा पृथ्वी से लगभग तीन सौ तिरसठ, एक सौ चार किलोमीटर दो सौ पच्चीस, छह सौ तेईस मील दूर है। पृथ्वी से चंद्रमा के सबसे दूर बिंदु को अपभू कहा जाता है। चरमोत्कर्ष पर चंद्रमा लगभग 405, 696 किलोमीटर दो सौ बावन, शून्य आठ आठ मील दूर है। ज्वार और ग्रहण पर प्रभाव। पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी का समुद्री ज्वार की ताकत पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट होता है तो चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल अधिक होता है, जिसके कारण ज्वार भाटा अधिक होता है। जब चंद्रमा पृथ्वी से सबसे दूर होता है तो गुरुत्वाकर्षण खिंचाव कमजोर होता है, जिसके कारण ज्वार कम होता है। पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी भी सूर्य ग्रहण की उपस्थिति को प्रभावित करती है। जब चंद्रमा पेरिगी में होता है तो यह आकाश में बड़ा दिखाई देता है, जिसका अर्थ है कि यह सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य को पूरी तरह से अवरुद्ध कर सकता है। जब चंद्रमा अपने चरम पर होता है तो यह आकाश में छोटा दिखाई देता है, जिसका अर्थ है कि यह सूर्य ग्रहण के दौरान केवल आंशिक रूप से सूर्य को अवरुद्ध कर सकता है। बदलती दूरी सूर्य और अन्य ग्रहों के गुरुत्वाकर्षण खिंचाव के कारण पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी लगातार बदल रही है। हालांकि दोनों पिंडों के बीच की औसत दूरी अरबों वर्षों से अपेक्षाकृत स्थिर बनी हुई है। चंद्रमा का निर्माण। चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। ऐसा माना जाता है कि इसका निर्माण लगभग 4.5 अरब वर्ष पहले हुआ था, जब एक बड़ी वस्तु पृथ्वी से टकराई थी। इस प्रभाव से अंतरिक्ष में बड़ी मात्रा में मलबा फैल गया, जो अंततः चंद्रमा के रूप में एकत्रित हुआ। आज का चंद्रमा। चंद्रमा एक आकर्षक और रहस्यमयी जगह है। ये पहाड़ों, घाटियों, गड्ढों और लावा प्रवाह का घर है। इस बात के भी प्रमाण है कि चंद्रमा की सतह पर कभी तरल पानी रहा होगा। चंद्रमा का भविष्य। चंद्रमा वैज्ञानिकों और इंजीनियरों के लिए एक मूल्यवान संसाधन है। इसका उपयोग सौर मंडल के इतिहास का अध्ययन करने, नई प्रौद्योगिकियों को विकसित करने और अन्य दुनिया का पता लगाने के लिए किया जा सकता है। चंद्रमा वास्तव में एक अद्वितीय और विशेष स्थान है, और हम अभी इसकी पूरी क्षमता को समझना शुरू कर रहे हैं।